Welcome to my channel mathematics success. यहाँ पर हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं जो आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, ग्रीन हाउस गैस की संकल्पना किसने दी थी? तो जोसेफ फोरियर ने दी थी। अगला है, कौन सा राज्य भारत का प्रथम कार्बन मुक्त राज्य बना? तो हिमाचल प्रदेश जो है भारत का पहला कार्बन मुक्त राज्य बना, ठीक है। ईपीए का पूर्ण रूप क्या है? एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी है या पर्यावरण संरक्षण एवं जागरूकता अभियान से संबंधित अमेरिका का संगठन है, ठीक है। अगला है, अंतर्राष्ट्रीय अम्ल वर्षा सूचना केंद्र कहाँ स्थित किया गया है? तो ये ओस्लो में स्थित किया गया है। मेधा पाटेकर कौन है? हम पहले भी बता चुके हैं। मेधा पाटेकर जो है नर्मदा नदी बचाओ से संबंधित हैं, ठीक है। अगला है, ठीक है, इनका भी एक आंदोलन था नर्मदा बचाओ आंदोलन, उसी से ये रिलेटेड थी। पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र कहाँ है? तो ये हमारा बेंगलुरु में है। सलीम अली कौन थे? ये आप लोगों के लिए है। सलीम अली कौन थे? सलीम अली पक्षी विहार है, एक विख्यात पक्षी विहार है, ठीक है। अगला है, सलीम अली कौन थे? नहीं होगा यहाँ पे, ये गलत लिख गया है, ठीक है। सलीम अली पक्षी विहार ये लिखा होना चाहिए था। अगला है, पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस सबसे पहले किस वर्ष मनाया गया? तो 1973 में सबसे पहले मनाया गया। अगला है, भारत में वन महोत्सव कब मनाया जाता है? तो वन महोत्सव जो है वो भारत में प्रथम सप्ताह जुलाई के पहले सप्ताह यानी एक से सात जुलाई तक मनाया जाता है। अगला है, जुलाई दो हज़ार उन्नीस सौ पचास में अधिक पेड़ उगाओ अभियान का उद्घाटन किसने किया? तो ये के एम मुंशी ने इसका उद्घाटन किया था। नर्मदा बचाओ आंदोलन से संबंधित मेधा पाटेकर पर्यावरणविद एवं सामाजिक कार्यकर्ता हैं, ये पिछले वाले का आंसर है, ठीक है। अगला है, राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान कहाँ है? तो ये हमारा नागपुर महाराष्ट्र में है। ग्रीन पीस क्या है? तो यह पर्यावरण समर्थकों का एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। अगला है, ग्लोबल 500 पुरस्कार किससे रिलेटेड है? तो पर्यावरण प्रतिरक्षा से संबंधित ये पुरस्कार है। I S O fourteen fourteen thousand one क्या है? तो ये अंतर्राष्ट्रीय प्रमाणन जो प्रदूषण नियंत्रण प्रणाली स्थापित करने वाली औद्योगिक इकाई को दिया जाता है, ये वो है। अगला है, राजीव गांधी वन्य संरक्षण पुरस्कार क्या है? तो ये भारत सरकार के पर्यावरण एवं वन मंत्रालय द्वारा राजीव गांधी वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार की शुरुआत 1998 में की गई। यह पुरस्कार वन्य जीव संरक्षण एवं अनुसंधान के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने वाले अधिकारियों तथा फील्ड वर्कर्स को प्रदान किया जाता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा आने वाली वीडियोस ताकि आपको मिलती रहें, और टेलीग्राम से अगर नहीं जुड़े हैं तो वहाँ से भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ओजोन परत के संरक्षण का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। तो ये हम आपको इससे पहले भी बता चुके हैं, 16 सितंबर को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, हरित विकास पुस्तक का लेखक कौन है? तो हरित विकास ग्रीन डेवलपमेंट जो पुस्तक है इसके लेखक हैं डब्ल्यू एम एडम्स, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है, हरा सूचकांक किसके द्वारा विकसित किया गया? मतलब ग्रीन इंडेक्स जो है वो किसने बनाया? तो ये विश्व बैंक द्वारा विकसित किया गया, ठीक है। राष्ट्रीय वन अनुसंधान कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान जो है ये हमारा देहरादून उत्तराखंड में स्थित है। अगला है भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ है? तो ये हमारा कोलकाता में है। अगला है भोपाल गैस त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ? तो मिथाइल आइसोसाइनाइड का रिसाव हुआ था। भोपाल गैस त्रासदी और चेरनोबिल घटना के बारे में अगर नहीं पता है तो एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। वातावरण में क्लोरोफ्लोरोकार्बन उत्सर्जन पर प्रतिबंध लगाने वाली लगाने संबंधी पहला प्रोटोकॉल कहाँ बना था? तो ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बोला जाता है, कनाडा में बना था, ठीक है, मॉन्ट्रियल कनाडा, ठीक है। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो कनाडा में बना था। भारत की सबसे बड़ी सिंचाई नहर का क्या नाम है? तो ये इंदिरा गांधी सिंचाई नहर राजस्थान की है, जो सबसे बड़ी सिंचाई नहर है। अगला है भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ? तो ये 1972 में लागू हुआ। भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ? तो ये 1986 में भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम लागू हुआ। भारत में जैव विविधता अधिनियम कब लागू हुआ? तो भारत में जैव विविधता का जो अधिनियम है ये 2002 में लागू हुआ। मीठे पानी की कल्पसर परियोजना कहाँ स्थित है? जो मीठे पानी की ये कल्पसर परियोजना है यह गुजरात की खंभात की खाड़ी में स्थित है। किस संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में पृथ्वी शिखर सम्मेलन नाम दिया गया? तो पर्यावरण विकास पर वर्ष 1992 में संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन को ये जो है पृथ्वी शिखर सम्मेलन का नाम दिया गया, ठीक है। अगला है भारत में कभी-कभी हरित मंत्रालय कहा जाने वाला मंत्रालय कौन सा है? किस मंत्रालय को भारत में कभी-कभी हरित मंत्रालय भी कहा जाता है? तो ये हमारा पर्यावरण और वन मंत्रालय है, जिसको हरित मंत्रालय कहते हैं। और हमारी पृथ्वी अंतरिक्ष से देखने पर कैसी दिखाई देती है? तो नीली दिखाई देती है, ठीक है। ये है ग्रीन मफलर किससे रिलेटेड है? तो ग्रीन मफलर जो वर्ड है ये ध्वनि प्रदूषण से रिलेटेड है, ठीक है। आप वन से रिलेटेड मत समझिएगा इसको। भारतीय वन सेवा की स्थापना कब की गई? तो 1 जुलाई 1966 में की गई। अगला है जल की कठोरता को दूर करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो जल का मृदुकरण कहते हैं। अगला है समुद्र जल को किस प्रक्रिया से शुद्ध किया जा सकता है? तो आसवन के द्वारा इसको शुद्ध किया जा सकता है, ठीक है। उसमें नमक ज़्यादा होता है ना समुद्र के पानी में। प्रकृति में पानी सबसे शुद्ध रूप क्या है? प्रकृति में पानी का जो सबसे शुद्ध रूप है वो वर्षा जल है। अगला है अपनी प्रदूषकों के कारण कौन सी नदी जैविक मरुस्थल कहलाती है? अपने प्रदूषकों के कारण जो नदी जो जैविक मरुस्थल कहलाती है वो है दामोदर नदी, ठीक है। दामोदर नदी को जो है बंगाल का शोक भी कहते हैं और बिहार की जो बिहार का शोक है वो हमारी कोसी नदी है। अगला है भूमिगत जल को दूषित करने वाला अजैविक प्रदूषक कौन सा है? तो भूमिगत जल को जो दूषित करता है ये आर्सेनिक है, ये पश्चिम बंगाल साइड में ज़्यादा है, ठीक है। संसार के स्वच्छ जल का कितना प्रतिशत हिमानी बर्फ के रूप में भंडारित है? तो 70% जो है वो हिमानी बर्फ के रूप में भंडारित है। धूप कोहरा का कारण क्या है? तो धूप और कोहरा का जो कारण है ये हमारा वायुमंडल में प्रदूषण तत्वों के प्रकाश रासायनिक ऑक्सीकरण द्वारा निर्मित उत्पादों का तीव्र जमाव है, ठीक है।
अम्ल वर्षा होती है। तो अम्ल वर्षा क्या होती है? बादल के जल और सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषकों के मध्य प्रक्रिया के फलस्वरूप जो वर्षा होती है उसे ही अम्ल वर्षा कहते हैं। अगला है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए जाना जाता है? तो ये एक सींग वाले गैंडे के लिए जाना जाता है और ये असम में है। मानस राष्ट्रीय उद्यान भी असम में है। राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो ये हमारा राजस्थान में पड़ता है। रणथंभौर कहाँ है? तो ये भी हमने याद करने की ट्रिक बताई थी। रणथंभौर जो राष्ट्रीय उद्यान है उसका नाम ही परिवर्तित करके राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान कर दिया गया है। आप कंफ्यूज नहीं होंगे। अगर वहाँ रणथंभौर की जगह राजीव गांधी लिखा मिल जाए तो आप ये मत सोचिएगा ये कुछ और है, ये भी वही है, ठीक है। फूलों की घाटी कहाँ है? ये भी दो तीन बार क्वेश्चन रिपीटेड है, तो अब तक तो आपको याद हो जाना चाहिए। ये उत्तराखंड में है। सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ व्यवस्थित है? तो सलीम अली जो राष्ट्रीय उद्यान है ये जम्मू कश्मीर श्रीनगर में है। अगला है विश्व का सबसे बड़ा मैनग्रोव वन कौन सा है? तो विश्व का जो सबसे बड़ा मैनग्रोव वन है वो पश्चिम बंगाल में स्थित है, सुंदरबन डेल्टा, ठीक है, वहीं पे है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को लाइक करेंगे और कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आपका आपको जो है वीडियो कैसा लगा, ठीक है। भारत में सर्वाधिक मैनग्रोव वनस्पति कहाँ पाई जाती है? तो सुंदरबन डेल्टा में, पश्चिम बंगाल में जो है वहाँ पाई जाती है। गंगा डेल्टा की मैनग्रोव वनों को क्या कहा जाता है? जो गंगा डेल्टा के मैनग्रोव वन हैं उन्हें सुंदरबन डेल्टा कहा जाता है। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी का ये डेल्टा है, ठीक है। सुंदरी वृक्ष किस प्रकार की वनस्पति है? तो ये मैनग्रोव वनस्पति है। सुंदरबन डेल्टा जो है, जो नाम पड़ा है वो सुंदरी वृक्ष के, ये वहाँ पे वृक्ष जो है सुंदरी वृक्ष ये ज़्यादा पाया जाता है, इसीलिए पड़ा है। भारत में वर्षा वन कहाँ पाए जाते हैं? तो उत्तर पूर्वी हिमालय और पश्चिमी घाट में जो है वो वर्षा के वन पाए जाते हैं, ठीक है। अगला है राजाजी राष्ट्रीय पार्क किसके लिए प्रसिद्ध है? तो राजाजी राष्ट्रीय पार्क जो है वो एशियाई हाथी के लिए प्रसिद्ध है। अगला है मध्य प्रदेश का रा, राजकीय पक्षी कौन सा है? तो आप लोग बताइए यूपी का राजकीय पक्षी कौन सा है? इंडिया का तो पता होगा, यूपी का बताइए, ठीक है। राजकीय पक्षी का जो एमपी का जो है दूधराज या शाह बुलबुल है, ठीक है। मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान को प्रोजेक्ट टाइगर में सबसे पहले सम्मिलित किया गया? तो मध्य प्रदेश के किस उद्यान को राष्ट्रीय टाइगर में सबसे पहले सम्मिलित किया गया, इस इसको आप लोग बताएंगे कमेंट बॉक्स में, और ज़रूर ज़रूर कमेंट करके बताएंगे। मुझे अच्छा लगता है अगर कोई क्वेश्चन में आपको जो है प्रॉब्लम हो या कन्फ्यूज़न हो तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं बेझिझक, और ज़रूर बताएंगे कमेंट करके वीडियो कैसा लगा, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी करेंगे। और फिर इसके बाद हम लोग अपने एक और नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे आपसे। तब तक के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।